पपीता खाने के क्या क्या फायदे हैं, इस वीडियो में आपको पपीता खाने के सभी फायदों के बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए बताते हैं वो सारी बातें। कब्ज का इलाज करता है पपीता। पपीता डाइजेशन में मदद करता है और आपका पेट साफ करता है। फल में विटामिन सी, फोलेट और विटामिन ई होता है, जो पेट में टॉनिक बनाता है और गति बीमारी को कम करता है। पपीता कब्ज में मरीजों के लिए रामबाण इलाज है। इसमें फाइबर होता है जो कि बावेल मूवमेंट को तेज करता है और मल को साफ करता है, जिससे आप आसानी से मल त्याग कर सकते हैं। इसके अलावा पपीता एक ऐसा फल है जिसमें पानी की मात्रा अधिक होती है, जो कब्ज की समस्या को रोकता है और एक स्वस्थ पाचन तंत्र को बढ़ावा देता है। पपीते में मौजूद एक और एंजाइम काइमोपापेन सूजन का इलाज करता है और चयापचय में सुधार करता है। इसके अतिरिक्त खाली पेट पपीता खाने से अपच, सूजन, कब्ज और पेट खराब होने जैसी पाचन संबंधी कई समस्याएं ठीक हो जाती है। अगर आप पुरानी कब्ज से छुटकारा पाना चाहते हैं तब भी आपको खाली पेट पपीता खाना चाहिए। पीरियड्स के दौरान भी फायदेमंद होता है पपीता। पपीते का रस पीने से अनियमित पीरियड को सामान्य किया जा सकता है। आप अनियमित पीरियड्स के लिए कच्चे पपीते का रस भी पी सकते हैं। पपीता शरीर में गर्मी पैदा करता है और हार्मोन एस्ट्रोजन को बैलेंस करता है। पीरियड्स के दर्द और ब्लॉटिंग को कम करने में पपीता आपकी मदद कर सकता है। दरअसल पपीता एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों से भरपूर है और पीरियड्स के दर्द और ब्लॉटिंग को आसानी से कम कर सकता है। ये ऐंठन को कम कर सकता है। पपीते में मौजूद कैरोटीन गर्भाशय के संकुचन को प्रोत्साहित करता है और पीरियड्स को प्रेरित करता है, जिस वजह से आप अनियमित पीरियड्स से बच सकते हैं। साथ ही कैरोटीन एस्ट्रोजन हार्मोन के उत्पादन को भी बढ़ाता है, जिससे पीरियड्स और प्रेगनेंसी दोनों ही हेल्दी तरीके से रेगुलेट होते हैं। एक्ने को ठीक करता है। कई त्वचा विकारों के इलाज में पपीता बहुत प्रभावी है। इसका उपयोग मुहासे के लिए किया जाता है। मुहासे के इलाज में भी पपीते का उपयोग किया जाता है। आपको बस इतना करना है कि आपके शरीर के प्रभावित क्षेत्र पर पपीते की त्वचा का मांसल हिस्सा लगाएं। फल खाने से त्वचा भी साफ होगी। आप पपीते से लेटेक्स भी प्राप्त कर सकते हैं और निशान कम करने के लिए इसे जले हुए क्षेत्र पर लगा सकते हैं। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है पपीता। पपीता में कैरोटीनॉयड एक एंटीऑक्सीडेंट है जो मुक्त कणों को बेअसर करता है। पपीता कैरोटीनॉयड के सबसे अच्छे स्रोतों में से एक है। कैंसर के खतरे को भी कम करता है पपीता। पपीतों में लाइकोपीन होता है, जो कैंसर के खतरे को कम कर सकता है। ऐसा माना जाता है कि पपीता कैंसर से लड़ने में मदद करता है। यह फल उन लोगों के लिए भी फायदेमंद माना जाता है जिनका कैंसर का इलाज चल रहा है। इन्फेक्शन से करता है बचाव। पपीता कई फंगल इन्फेक्शन से लड़ने में भी मददगार माना जाता है और आंतों के कीड़ों को मारने के लिए भी मददगार साबित होता है, जो कई संक्रमणों और जटिलताओं का कारण बनता है। इसलिए गर्मियों में इस फल का सेवन आपकी बॉडी को ठंडा रखता है। चमकदार स्किन पाने में भी मददगार है पपीता। पपीता आपकी त्वचा को युवा और हेल्दी बनाता है। फलों में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट अत्यधिक मुक्त कणों को बेअसर करने के लिए जिम्मेदार होते हैं, जो त्वचा को नुकसान, सैगिंग और झुर्रियों का कारण बनते हैं। लाइकोपीन और विटामिन सी से भरपूर पपीता उम्र बढ़ने के संकेतों को कम करने में भी मदद करता है। कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है पपीता। कोलेस्ट्रॉल मोटापा, डायबिटीज और दिल की बीमारियों का कारण बनता है। ऐसे में जरूरी है कि आप अपना कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करें। खाली पेट पपीता खाने से इसका फाइबर आंतों में जमे बैड कोलेस्ट्रॉल और फैट को कम करने में मदद करता है। साथ ही ये लिपोप्रोटीन को भी कम करता है और हाई कोलेस्ट्रॉल के कारण होने वाली बीमारियों से बचाव में मदद करता है। खाली पेट पपीता खाने से शरीर को सिर्फ यही फायदे नहीं मिलते, बल्कि ये त्वचा के लिए भी फायदेमंद होते हैं। दरअसल ये शरीर को डिटॉक्स करता है और खून को साफ रखता है, जिससे त्वचा में नेचुरल ग्लो आता है। तो अब से सुबह नाश्ते से पहले लगभग एक कटोरी पपीता काला नमक मिलाकर आपको जरूर खाना चाहिए। डायबिटीज में भी फायदेमंद होता है पपीता। डायबिटीज के मरीजों के लिए खाली पेट पपीता खाना बहुत फायदेमंद होता है। दरअसल papita low glycaemic index foods में से है, जो कि शुगर को कम करने में मदद करता है। इसे खाली पेट खाने से शरीर में शुगर की मात्रा अचानक से नहीं बढ़ती और पूरा दिन शुगर रेगुलेट रहता है। रेगुलर इसे खाली पेट खाने से आप पाएंगे कि डायबिटीज के कई लक्षण कम होने लगे हैं। इसके अलावा ये डायबिटीज में कब्ज की समस्या को भी दूर करता है और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट डिसफंक्शन को भी रोकता है। पेट फूलने की समस्या में भी फायदेमंद होता है पपीता। खाली पेट पपीता खाने से आप पेट फूलने की समस्या से बच सकते हैं। खराब पाचन वाले लोगों के लिए रोजाना पपीता खाना जरूरी है। दरअसल ब्लोटिंग कई बार स्ट्रेस के कारण भी होता है। पपीता पाचन तंत्र पर तनाव को दूर करती है और भोजन को तेजी से मेटाबोलाइज करने में मदद करती है। पपीते में पपैन नामक एंजाइम होता है जो भोजन को तेजी से तोड़ने में मदद करता है और एसिडिटी को भी रोकता है। साथ ही इसके कुछ एंटीऑक्सीडेंट पेट में सूजन को कम करने में भी मदद करते हैं। इस तरह खाली पेट पपीता खाना ब्लॉटिंग का इलाज कर सकता है। तो आप लोगों को यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।